Hello everyone, good morning, नमस्कार। 12 जून 2023 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल हैं वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। एक न्यूज़ जो फ्रंट पेज पे आज भी कवर की गई है, पिछले 15-20 दिन से हम जो चीज़ें पढ़ रहे हैं मणिपुर के बारे में, अगेन रिपीट मोड पे न्यूज़ है, इसको ब्रीफ में कंक्लूड करूंगा। हमने ये पढ़ा कि मणिपुर के अंदर शेड्यूल ट्राइब के स्टेटस को लेकर जो मणिपुर हाईकोर्ट ने डायरेक्शन दिया था कि मेती कम्युनिटी को भी रिजर्वेशन दिया जाए शेड्यूल ट्राइब्स के थ्रू, इसके विरोध में जो दूसरी एथनिक कम्युनिटीज़ है जिनमें कुकीज़ है, नागा कम्युनिटी जो, अ, मणिपुर के अंदर रहती है, उन्होंने विरोध किया कि भाई शेड्यूल ट्राइब का स्टेटस उनको देने से हमें रिजर्वेशन का जो बेनिफिट है उसको एग्जैक्टली जॉब और एक तरीके से, अ, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में एडमिशन पर नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। उसके बाद वहाँ पर वायलेंस हुए। रिसेंट में हमने ये भी पढ़ा कि सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने वहाँ पर एक पीस पैनल बनाया है और अब इस चीज़ का बेसिकली कुकी कम्युनिटी जो है वो विरोध कर रही है कि भाई ये जो इसके अंदर खुद सीएम प्रेजेंट है, हम ऐसे पैनल में नहीं रहेंगे। दूसरा, बहुत सारे ऐसे लोग जिनका नाम एज ए मेंबर इसमें शामिल किया गया है, उनका ये कहना है कि भाई उनकी तो कंसेंट ही नहीं लगी, उनसे परमिशन ही नहीं लगी जब उनका नाम इसमें इंक्लूड किया गया। तो ये ब्रीफ इन्फॉर्मेशन है, कौन-कौन मेंबर है, कोई किस किस व्यक्ति ने क्या बोला, ये सारी चीज़ें हमारे लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। सिर्फ इतनी एक इंपॉर्टेंट बात है कि इसको गवर्नर जो है मणिपुर की वो लीड करेंगे इस ग्रुप को, इस पैनल को, और जिनका नाम है अनुसुईया उइके करके, राइट। अब बात करते हैं इस पेज की मेन न्यूज़ के बारे में। राइट हैंड साइड में साइक्लोन बिपारजॉय के बारे में डिस्कस किया गया है। सबसे पहले वर्ड देखिए, ये वर्ड बड़ा इंटरेस्टिंग है, बिपारजॉय। हालांकि इसका मतलब, आ, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता। बिपारजॉय अगर वर्ड को ध्यान से ब्रेक करेंगे तो ये आपको नज़र आएगा थोड़ा सा बंगाली लैंग्वेज में इसका, आ, रिलेशन है। बांग्लादेश ने इसको नेम किया है, एक ये बेसिकली ग्रुप होता है और री एक तरीके से जितने भी साइक्लोन अलग-अलग कंट्री में आते हैं वो आ, आपको देखने को मिलेंगे। जैसे, आ, भारत जो नेम करता है, जैसे अपने गरुड़ हो, इस तरीके से नाम होते हैं, आ, लेकिन अलग-अलग कंट्री जिसको नेम करती है। भारत एक ग्रुप के अंदर शामिल है तो डेफिनेट सी बात उस ग्रुप के थ्रू जो, अ, नेम दी, सजेशन दिए जाते हैं वही है। तो ये बताया गया कि एक्सट्रीमली सीवियर साइक्लोन स्टॉर्म देखने को मिलता है गुजरात के कच्छ एरिया के अंदर, जो है वो एक तरीके से पॉसिबल है कि वहाँ पर आ, ये इम्पैक्ट कर सकता है। इसकी स्पीड 125 किलोमीटर से 135 किलोमीटर हो सकती है और गुज-, आ, गुजरात के अलावा ये पाकिस्तान का जो कराची वाला बेल्ट है वहाँ पर भी इम्पैक्ट कर सकता है। तो ये बेसिक न्यूज़ है फ्रंट पेज पे, आज कोई, अ, स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं है। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, अभी मैंने बात करी थी कि एक ग्रुप है जिसके थ्रू ये नेम करे जाते हैं। अ, भारत भी एक एक्सक्लूसिव ग्रुप में है जिसमें I think 8 या 10 मेंबर हैं। वो कौन-कौन सी कंट्री जो है इसके अंदर आती है जिसमें world meteorological department basically, अ, इस ग्रुप को जो है वो साइक्लोन को नेम और रीनेम करने के बारे में कंसिडर करता है। ये आप नीचे कमेंट करिए। बहुत पहले UPSC मेंस में सवाल हुआ था जीएस पेपर वन के अंदर ज्योग्राफी वाले सेक्शन में कि भाई पर्टिकुलर आप रीनेमिंग का प्रोसीजर क्या होता है और इसको लेकर कौन सा ग्रुप रिलेट करता है। इसके बाद हम जाएंगे टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर, एंड में हम एडिटोरियल पढ़ेंगे। टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट की अगर हम बात करते हैं, आज टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में लंबा चौड़ा एक तरीके से डिस्कशन किया गया। कुछ बेसिक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिलती है, जैसे इन्वेस्टमेंट भारत के अंदर यूएई की जो है 3.35 बिलियन डॉलर हुई है। ये अपने आप में बहुत इंटरेस्टिंग है कि चाहे वो अलग अलग सर्विसेज हो, sea, transport, power, construction construction activity हो, ये जानकारी बेसिकली दी गई है। मेन अब बात करते हैं जो टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट में डिस्कस किया गया है थाईलैंड इलेक्शन के बारे में। मैं रिपीट कर रहा हूँ कि थाईलैंड इलेक्शन से भी हमारा बहुत ज़्यादा रिलेशन है नहीं, लेकिन बेसिक चीज़ें पढ़ेंगे, दो चार लाइन में कंक्लूड करेंगे। थाईलैंड के अंदर एक पार्टी है प्रोग्रेसिव मूव फॉरवर्ड पार्टी, और यहाँ पर एक पॉपुलिस्ट है फ्यू थाई पार्टी। इन दोनों का इन्होंने कहा कि हमने विक्ट्री हासिल करी है। थाईलैंड के अंदर ये विक्ट्री क्यों डिस्कस की जा रही है, बहुत यंग ये बंदे हैं जिनके बारे में डिस्कस किया जा रहा है। दूसरा, थाईलैंड में जनरली मिलिट्री और राजतंत्र जिसको बोलते हैं, मोनार्क सिस्टम बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। तो उसके बारे में बताया गया इन्होंने कि जैसे कैंपेन होता है इलेक्शन का, तो उन्होंने कहा था कि मिलिट्री कंस्क्रिप्शन या मोनोपोली जो है वो हम रिड्यूस करेंगे, सेम सेक्स मैरिज जो है अलाउड करेंगे। तो ये बेसिक बेसिक सी इन्होंने एक तरीके जैसे हमारे यहाँ पर आ, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अपना एक तरीके से घोषणा पत्र जारी करती है, तो उसी तरीके से इन्होंने भी अपना ये एक तरीके से मैनिफेस्टो के अंदर ये बोला। इसके अलावा 500 सीट हैं, 250 रिप्रेजेंटेटिव होंगे दूसरे हाउस के, और उसके बाद प्राइम मिनिस्टर चुनेंगे, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन अच्छी बात ये है कि इस बार थाईलैंड के लोगों ने बड़ी संख्या में वोट किए। यंग पार्टी जो प्रॉमिस कर रही हिस्टोरिकल रिफॉर्म के बारे में, मिलिट्री बैक पार्टी जो इन्फ्लुएंस करती उसको रिजेक्ट किया, और एक टेक्टोनिक शिफ्ट है शिफ्ट है थाईलैंड की पॉलिटिक्स में। ये तो हो गया बेसिक बात, लेकिन हमारे लिए जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है थाईलैंड की ज्योग्राफिकल लोकेशन, क्योंकि हमने ये देखा कि ज्योग्राफिकली क्वेश्चन हुए हैं, पहले भी हुए हैं और अभी भी पॉसिबिलिटी है कई तरीके से, तो एक अंडरस्टैंडिंग होगी होनी चाहिए कि ज्योग्राफिकली बेसिकली कहाँ लोकेट करता है। थाईलैंड की ज्योग्राफिकल लोकेशन बड़ी इंटरेस्टिंग है, यूनिक सी भी है। म्यांमार से लेकर लाओस, लाओस से लेकर वियतनाम और वियतनाम से लेकर कंबोडिया, सॉरी एक करेक्शन है, वियतनाम के साथ बाउंड्री शेयर नहीं करेगा, म्यांमार, लाओस, कंबोडिया और मलेशिया, ये कंट्री से बाउंड्री शेयर करें, क्योंकि वियतनाम थोड़ा सा बिल्कुल डिफरेंट सी कंट्री हो गई है। अंडमान सी आपको इसके लेफ्ट हैंड साइड में आपको नजर आएगा, और इसके अलावा गल्फ ऑफ थाईलैंड, ये मेजर एरियाज है। करेक्शन कर दूं, म्यांमार, लाओस, कंबोडिया और नीचे मलेशिया। और अगर आप सी रूट्स के थ्रू बोलेंगे तो इसमें वियतनाम भी आ जाएगा गल्फ ऑफ थाईलैंड में, और इंडिया भी आ जाएगा, क्योंकि बे ऑफ बंगाल और इस पर्टिकुलर एरिया से जो है वो बाउंड्री शेयर करेगा। इसके अलावा इस पेज पे अगर हम टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट की ही पर्टिकुलर बात करते हैं तो कोई स्पेसिफिक न्यूज़ नहीं है, इसको ब्रीफ में हम कंक्लूड करेंगे। जितनी रेलेवेंट होगी, जितनी ज़रूरत होगी, केवल उन्हीं चीज़ों पर हम लोग जो है वो फोकस करेंगे। आ, इसके बाद अगर हम बात करें तो इस पेज पे जो नेक्स्ट पेज है, पेज नंबर ट्वेल्व, यहाँ पर एक फॉर्मर एक तरीके से ऑफिसर रहे हैं और इस टाइम पे यूनाइटेड स्टेट और इंडिया बिजनेस काउंसिल के प्रेसिडेंट अतुल अतुल केसाप, इन्होंने बेसिकली डिस्कस किया कि इंडिया यूएस के रिलेशन में खासकर DEFENCE टाइज में प्राइवेट सेक्टर का क्या रोल हो सकता है, प्राइवेट सेक्टर कैसे कोलैबोरेशन कर सकता है। हालांकि हमने यूएस और इंडिया रिलेशन के बारे में काफ़ी चीज़ें पढ़ी है, फिर भी बेसिक बेसिक से चीज़ें फिर पढ़ लेते हैं। इस बार जून महीना हमारे लिए विशेष है, खासकर इंडिया यूएस टाइज को लेकर। भारत के प्राइम मिनिस्टर का इक्कीस बाईस तेईस जून के आसपास विजिट है यूएस के अंदर और ये स्टेट विजिट है। एक तो होता है यूएस के अंदर कोई यूएन का सेशन हो रहा है तो वहाँ पर पार्टिसिपेट करना, एक स्टेट विजिट होना दो हज़ार सोलह में हुई थी, उसके बाद अब ये विजिट होगी। इसके बाद ये बताया गया कि पहली बात दो बड़ी डेमोक्रेसीज है और जब ये एक साथ काम करेगी तो डेफिनेट सी बात है इसका ग्लोबल इम्पैक्ट होगा। इसके अलावा बिजनेस पर्सपेक्टिव से बात करते हैं, प्राइवेट सेक्टर जो है वो भारत के अंदर डेफिनेटली साइन करे कर रहा है और अगर उसमें अमेजिंगली हाई क्वालिटी एक तरीके से कंपोनेंट हो, अच्छी खासी क्वालिटी के या एक तरीके से कंपनी इंडिया में इन्वेस्टमेंट करेगी तो उसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें होगी। इसलिए प्राइवेट सेक्टर का प्राइवेट सेक्टर के साथ कोलैबोरेशन होना ये गेम चेंजर होगा यूनाइटेड स्टेट इंडिया के DEFENCE कोऑपरेशन के बीच में। India US DEFENCE acceleration ecosystem की जब हम बात करते हैं तो न्यू इनिशिएटिव होता है, जैसे एडवांस एज जो कटिंग एज टेक्नोलॉजीज है। और इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर ये कोलैबोरेशन जो है इंडिया इंडियन कंपनीज के साथ ये इन्वेस्टर के लिए, स्टार्टअप के लिए एक एक्सेलरेटर का काम करेगा, ये इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद कुछ बेसिक चीज़ें बताई, जैसे जियो स्ट्रेटजिकली अगर हम बात करते हैं तो ग्रेट पावर स्ट्रगल्स के बारे में हमने पढ़ा। तो आज के टाइम पे भी अमेरिकन्स की अगर हम बात करें तो वो कंसर्न्स हैं कि आने वाले टाइम में क्या फ्यूचर के साथ एक तरीके से काम करें, क्योंकि बहुत सारे अलाई जो है यूएस के भी आ, कम हुए हैं। आज के टाइम पे जब हम इस विजिट्स के बारे में बात करते हैं, इसके अलावा initiative on critical and emerging technologies के बारे में बात करते हैं, सेमीकंडक्टर्स के बारे में बात करते हैं, साइबर एंड स्पेस के बारे में बात करते हैं, तो इंडिया और यूएस के जो रिलेशन हैं ये डेफिनेटली गेम चेंजर हो गए। जैसे जेट इंजन कोऑपरेशन को लेकर काफ़ी डिबेट हो रही है, आ, उनके DEFENCE सेक्रेटरी आए, इसके अलावा उनके एनएसए इंडिया के अंदर आने वाले हैं या आ, उनका भारत के एनएसए के साथ विजिट होना, ये टाइमिंग बड़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि इसकी ठीक बाद जो है भारत के प्राइम मिनिस्टर की विजिट होगी और उससे पहले प्रॉपर एक एजेंडा सेट करना, ये हमेशा के लिए एक तरीके से गेम चेंजर होता है। अगेन रिपीट किया गया कटिंग एज टेक्नोलॉजी हो, इंडस एक्स हो, आई सी टी के बारे में, और जो भी यूएस और इंडिया के लिए बना है अगर उसमें राइट स्टैंडर्ड में स्टेप लिया जाए तो ये डेफिनेट सी बात है गेम चेंजर की तरह होगा और इंडिया और यूएस के जो बायलैटरल रिलेशन है उसको और ज़्यादा बूस्टअप करेगा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं पेज नंबर 14 पर, तो यहाँ पर कुछ न्यूज़ आपको नजर आएगी। फॉर एग्जांपल, भारत के प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है देश का पहला नेशनल ट्रेनिंग कॉन्क्लेव करके, और यहाँ पर अगर हम मेन बात करें तो इसमें कैपेसिटी बिल्डिंग, सिलोज को एंड करना हो या सर्विस डिलीवरी के एनहेंस करने के बारे में डिस्कस किया गया। मेन फोकस है कि कैसे हम लोग गवर्नेंस के प्रोसेस में इम्प्रूव कर सकते हैं, पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन में कैपेसिटी बिल्डिंग के थ्रू कैसे काम किया जा सकता है उसको लेकर है। राइट एटीट्यूड, स्किल और नॉलेज का इस्तेमाल करते हुए कैसे फ्यूचर रेडी सिविल सर्विसेज को हम लोग जो है वो इंस्टॉल कर सकते हैं, इसके बारे में जो है वो फोकस किया गया। इसके ठीक नीचे एक छोटी सी न्यूज़ और है, एक न्यूलिथिक ईरा है। अगर आप हिस्ट्री में पढ़ते हैं तो उसमें अलग-अलग ईराज होते हैं, जैसे खासकर जब स्टोन एज हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर ये बताया गया कि सेल्ट फाउंड किया गया है। सेल्ट का मतलब होता है जैसे कोई पत्थर या किसी मेटल का बना होता है जिसका अलग-अलग पर्पज़ है, यूज़ होता है। यहाँ पर भी आप पढ़ेंगे ये न्यूलिथिक पीरियड का एक गांव है जिसका जो डिस्कवर किया गया है, इसका नाम है पोथीनाथम करके विलेज, धर्मपुरी डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर ये तमिलनाडु में पाया गया है। इसके अलावा ये बताया गया कि इसका सिग्निफिकेंटली यूज जो है वो एज ए एक्स और एज ए प्लो, प्लो एक तरीके से हल जो होता है उसमें इस्तेमाल होता था। कितने सेंटीमीटर का चौड़ा, कितना लंबा, दैट इज़ नॉट इम्पोर्टेंट. ये बेसिक चीज़ें ज़रूर ध्यान रखिए क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा यहाँ पर एक वर्ड यूज़ किया गया है बारगढ़ एथेनॉल रिफाइनरी के बारे में। एथेनॉल बहुत इंपॉर्टेंट फ्यूल है और माना जा रहा है कि आने वाले टाइम में जब हम एथेनॉल ब्लेंडिंग के बारे में बात करते हैं, क्योंकि एथेनॉल जो है वो प्रोड्यूस किया जाता है एग्रीकल्चर को प्रोडक्ट्स के साथ। ऐसे एग्रीकल्चर मान लेते हैं राइस, हमने धान की खेती करी, राइस हमने उससे निकाला, कुछ धान एक तरीके से चावल जो है वो ख़राब हो गया तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं बायोएथेनॉल में। बायो रिफाइनरी एक तरीके से प्लांट है, ये उड़ीसा के अंदर सेटअप किया जा रहा है। कैसे ग्रीन टेक्नोलॉजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट को जो है फोकस करता है, एम्प्लॉयमेंट कैसे बढ़ेंगी उसको लेकर जो है वो डिस्कस किया गया है। आ, तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें एथेनॉल ब्लेंडिंग को लेकर, और जब एथेनॉल रिफाइनरी होगी तभी तो ब्लेंड करेंगे, तो यही एक बेसिक सा न्यूज़ वहाँ पर है। इसके अलावा भारत की एक फ़्लाइट थी इंडिगो जो अमृतसर से जा रही थी अहमदाबाद, लेकिन बैड वेदर की वजह से वो पाकिस्तान में चलेगी। कब गई कब वापस आई वो इम्पोर्टेंट नहीं है। पाकिस्तान की तरफ से जो स्टेटमेंट आया कि डेफिनेटली अगर हम बात करते हैं तो आ, पाकिस्तान की सिविल एविएशन ने कहा कि भाई ये कोई अनयूजुअल नहीं है, इंटरनेशनली इसको अलाउ किया जाता है। बैड वेदर में कोई सिविलियन प्लेन दूसरे के स्पेस में चला जाता है तो वो अलाउड है। जनरली इंडिया पाकिस्तान के एयर स्पेस का इस्तेमाल नहीं करता है क्योंकि पाकिस्तान अलाउ भी नहीं करता है, भारत भी अलाउ नहीं करता है। हाँ, रेयर केसेज में ये अलाउड हो सकता है, आ, कोई ह्यूमैनिटेरियन इश्यूज़ हो या आ, कई बार जैसे भारत के prime minister central Asian country में गए हैं या रशिया गए तो कभी-कभी जो है वो रूट्स को अलाउ कर देते हैं, तो वो डिपेंड करता है चीज़ों पर। इसके अलावा राइट हैंड साइड में भारत के एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब की कुछ मीटिंग्स के बारे में डिस्कस किया गया जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया के मिनिस्टर्स के साथ। ये बताया गया कि जी ट्वेंटी डेवलपमेंट मिनिस्टर्स की जो समिट हुई उसमें bilateral relation, partnership, cooperation, development जैसे इश्यूज़ पर उन्होंने डिस्कशन किया। अगर आप मेन मेन पॉइंट्स के बारे में देखेंगे तो अगेन सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट के पर्सपेक्टिव से बात करना हो या अगर आप देखेंगे कि कैसे ग्लोबल गेटवे की तरह इंडिया डेवलपमेंट पार्टनरशिप इनिशिएटिव को काम कर सकता है, जी ट्वेंटी कैसे ग्लोबल प्लेटफॉर्म बन सकता है, इसके बारे में डिस्कस किया गया। आज के टाइम पे जो सबसे ज़्यादा हाईलाइटेड टॉपिक्स है जैसे सप्लाई चेन का इशू है, food and energy security challenges है, क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट के बारे में काफ़ी बातें होती हैं, तो ये सारी चीज़ें भी डिस्कस करेगी ये एक तरीके से, क्योंकि टेक्नोलॉजी के जब हम बात करते हैं जी ट्वेंटी की मेन समिट होगी उससे पहले इंडिया ने इसको पूरा इवेंट की तरह बना दिया है कि भाई हम लोग पंद्रह दिन बाद दस दिन बाद कोई ना कोई मिनिस्टर की समिट करेंगे ताकि पूरा एंगेजमेंट आपको नजर आए जी ट्वेंटी में। इसके बाद थ्री डी डिजिटाइजेशन के बारे में बात की गई है कि भारत सरकार प्लान कर रही है कि इस साल के एंड तक हम लोग थ्री डी डिजिटाइजेशन करेंगे म्यूजियम्स का। UPSC में कई सवाल हुए हैं, पहले थ्री डी एप्लीकेशन पर थ्री डी प्रिंटिंग को को लेकर हो, और जैसे अगर हम कुछ मेन एप्लीकेशन की बात करते हैं जैसे यहाँ पर थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी के बारे में बात होता है, air space, aviation, automotive, medical, health care, jewellery, arts, culture, fashion, architecture, food, construction, इनमें इसका इस्तेमाल होता है। यहाँ पर म्यूजियम्स की बात करते हैं तो मेनली सलारजंग म्यूजियम हैदराबाद वाला, इलाहाबाद म्यूजियम जो है प्रयागराज, इंडियन म्यूजियम जो है कोलकाता, यहाँ पर ये मेनली है, और national museum and nation national gallery of modern art ये है। हालांकि 44 जो लोकेशन पर जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंदर है उनको लेकर भी हो थ्री डी डिजिटाइजेशन पर फोकस किया जाएगा। इसके अंदर जो आज के टाइम पे मॉडर्न एज टेक्नोलॉजी है जिसमें ऑगमेंटेड रियलिटी और वर्चुअल रियलिटी जो है ये लर्निंग एक्सपीरियंस होंगे। इसके अंदर एक प्लेटफॉर्म यूज़ किया जाएगा, जतन वर्चुअल प्लेटफॉर्म। ये बेसिकली इसको डिज़ाइन करेगा, ह्यूमन सेंटर्स को डिज़ाइन करना, कंप्यूटेशनल ग्रुप से ग्रुप एक तरीके से काम करेगा और ये basically centre for development of smart computing Pune के द्वारा डिज़ाइन किया गया है। जतन का बेसिकली काम होगा कि एक क्लाइमेंट क्लाइंट सर्वर की तरह काम करेगा, इमेज को क्रॉप करना, वाटर मार्किंग करना, यूनिक नंबरिंग करना, डिजिटल ऑब्जेक्ट को मैनेजमेंट करना मल्टीमीडिया रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू। तो इस पर्सपेक्टिव में ये थ्री डी वर्चुअल गैलरीज को क्रिएट कर सकता है और पब्लिक एक्सेस के थ्रू जो है वेब मोबाइल और टच स्क्रीन कियोस्क पर जो इसकी एक्सेस आपको मिल सकती है। तो एक तरीके से थ्री डी डिजिटाइजेशन के थ्रू जो है म्यूजियम्स को आने वाले टाइम में जो विजिटर्स हैं, टूरिस्ट, उनको एक न्यू एक्सपीरियंस देने के बारे में डिस्कस किया गया है, राइट। इसके अलावा यहाँ पर आपको देखेंगे वर्ल्ड अफेयर में इंटरेस्टिंग से फैक्ट है, जैसे होंडुरस के बारे में बताया गया। होंडुरस एक कंट्री है और ये कंट्री कहाँ पर आपको पड़ेगी, सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है। इन्होंने बेसिकली क्या किया है, इन्होंने चाइना के साथ अपनी रिलेशन को एस्टेब्लिशमेंट किया, अपनी एम्बेसी को ओपन किया, ताइवान के साथ अपने रिलेशन को ब्रेक किया है। होता क्या है, चाइना जो वन चाइना पॉलिसी को फॉलो करता है, यानी ताइवान को उसी का हिस्सा मानता है और मोस्टली कंट्री इसी को फॉलो करते हैं, राइट। इंडिया भी वन चाइना पॉलिसी को फॉलो करता है। जिन जिन कंट्री के चाइना के साथ ऑफिशियल रिलेशन है वो ताइवान के साथ ऑफिशियल रिलेशन नहीं हो सकते। कुछ ही कंट्रियों के ऑफिशियल रिलेशन ताइवान के साथ हैं, डिप्लोमेटिक रिलेशन है। जिन कंट्रीज़ के डिप्लोमेटिक रिलेशन ताइवान के साथ होंगे उनके साथ चाइना के डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं होंगे, इस तरह की जानकारी दी गई। इसके बाद यहाँ पर फिलीपींस में एक न्यूज़ आई कि एस रॉक्स वोल्केनो एक तरीके से इरप्ट होने की वजह से काफ़ी लोगों के हेल्थ और एक तरीके से टॉक्सिक गैसेज जो है वो देखने को मिली। अगर आपसे सवाल पूछूं कि वोल्केनिक इरप्शन से कौन कौन सी गैसेज जो है वो रिलीज हो सकती है, टॉक्सिक गैसेज जो है वो एटमॉस्फेयर में हो सकती है, उसके बारे में ज़रूर आप नीचे कमेंट करिए। इसके अलावा एंड में अगर मैं बात करूं तो ईरान के बारे में काफ़ी डिस्कस किया गया है, इसके बारे में एक सवाल भी पूछेंगे आपसे। ईरान जो है वो एक तरीके से बात कर रहा है, ईरान के जो सुप्रीम लीडर है कि न्यूक्लियर डील में आ, कुछ भी रॉन्ग नहीं है वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ न्यूक्लियर डील के बारे में बात करना। न्यूक्लियर डील क्या है, इससे पहले अगर हमने पढ़ा कि जो पी फाइव प्लस वन, पाँच परमानेंट प्लस जर्मनी, इन कंट्रीज़ के बीच में और ईरान के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ, न्यूक्लियर डील हुई कि भाई ईरान एक पर्टिकुलर लिमिट से ज़्यादा यूरेनियम एनरिचमेंट पर काम नहीं करेगा, उसके बदले में उस पर सैंक्शन नहीं लगेंगे। हालांकि बाद में जब डोनाल्ड ट्रंप आए तो उन्होंने बहुत सारी ट्रीटीज़ को वापस ले लिया था, तो उनमें से ये भी एक थी। आ, इसके अलावा आ, इसको वापस से री एंटर करने के बारे में काफ़ी नेगोशिएशन हुए। अभी इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं चल रही क्योंकि दोनों यूएस और ईरान जो है वो एक तरीके से एलिगेशन लगाते हैं कि भाई आप इसमें कहीं ना कहीं अनरीजनेबल डिमांड्स हो रही है, तो वो सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ के सुप्रीम लीडर ने कहा कि कोई रॉन्ग नहीं है बातचीत करना, एग्रीमेंट करना, मेक श्योर किया जाए हमारे न्यूक्लियर इंडस्ट्री को कोई टच नहीं करे, ये इंश्योर करना, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो होगी। और इन्होंने कहा कि हम यूनाइटेड नेशन न्यूक्लियर वॉचडॉग जो है उसके साथ कोऑर्डिनेशन करते हैं, ऐसा नहीं कि हम कोऑर्डिनेशन नहीं कर रहे, बट हम इस मामले में कॉम्प्रोमाइज़ भी नहीं करेंगे, ये भी एक तरीके से आ, इनका कमेंट है, राइट। अब आप लोगों के लिए सेकंड क्वेश्चन ये है, ईरान, जब हमने थाईलैंड के बारे में थोड़ा सा ज्योग्राफिकली ऑब्जर्व किया, आप ईरान के बारे में ज्योग्राफिकली ऑब्जर्व करिए, ईरान की नेबरिंग कंट्री कौन कौन सी है, ईरान के आसपास इम्पोर्टेंट ओशियन, सी, बे, गल्फ, जो भी इम्पोर्टेंट ज्योग्राफिकल एरियाज है, ज्योग्राफिकल लोकेशंस, उनके बारे में कमेंट करेंगे। इसके बाद हम लोग जाएंगे एडिटोरियल में, क्योंकि मंडे को इकोनॉमिक्स का सेक्शन नहीं आता, इकोनॉमी के बारे में डिस्कस नहीं आता, मनी वाइज आते हैं, पैसा वैसा है तो इन्वेस्ट करिए, नहीं है तो भाई स्टडी करिए। आ, हम लोग जाएंगे एडिटोरियल पार्ट पर। एडिटोरियल में दो एडिटोरियल हमको पढ़ने हैं। पहला अगर मैं बात करूं तो आर्टिकल आपको बहुत छोटा सा आर्टिकल है जो हमें कवर करना है, वो है माइल्स टू गो करके। यह आर्टिकल या एडिटोरियल जो है बेसिकली इंडियन इकोनॉमी के बारे में जो रिसेंट में RBI की तरफ से कमेंट आए हैं या हमारे जो चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र साहब की तरफ से जो कमेंट्स आए हैं, किस तरीके से ग्रोथ करेंगे उनके बारे में डिस्कस करता है। और इसके बाद एक आर्टिकल और हमें जो डिस्कस करना है वो है रिसेंट में हमने पढ़ा कि तमिलनाडु सरकार और गवर्नर के बीच में जो टसल्स है, तो गवर्नर क्या इनडेफिनेटली होल्ड कर सकता है बिल्स को, इसके बारे में डिस्कस किया गया। दोनों आर्टिकल current affairs के टॉपिक से डायरेक्ट रिलेट करते हैं, इसलिए इनको प्रायोरिटी दी जा रही है। एक आर्टिकल अगर आपको समय लगे तो मैं आपको सेल्फ स्टडी के लिए सजेशन दूंगा, वो है amplify the subject of adolescent girl nutrition करके जो टाइटल दिया गया है, या आप अगर आपको ब्रीफ में देखने को मिले। हालांकि आ, मैंने यह आर्टिकल इसलिए थोड़ा अवॉइड किया क्योंकि जनरली पॉलिटिकल पार्टीज़ के आर्टिकल को मैं इतना प्रेफरेंस नहीं देता, क्योंकि क्रिटिसिज्म किया जाता है सरकार बहुत ख़राब कर रही है, दूसरा सरकार वाले लिखते हैं तो सरकार बहुत अच्छा कर रही है, बैलेंस आपको थोड़ा सा कम नज़र नहीं आता। मणिपुर के बारे में हम कंटिन्यू पढ़ रहे हैं, तो ये आर्टिकल आप सेल्फ स्टडी के लिए पढ़ सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि क्रिटिसिज्म वाले आर्टिकल नहीं पढ़ने चाहिए, बट ब्लाइंड जब क्रिटिसिज्म होता है तो वो थोड़ा सा एक तरीके से बैलेंस क्रिएट नहीं होता। क्रिटिसिज्म में और ब्लाइंड क्रिटिसिज्म में डिफरेंस होता है। आर्टिकल पढ़ सकते हैं अगर आपको अच्छा हो।
अब बात करेंगे माइल्स टू गो करके जो टाइटल दिया गया है, इकोनॉमी क्या बेटर कर रही है, दूसरा क्या हमें माइंडफुल रिफॉर्म की रिक्वायरमेंट है, इसके बारे में टाइटल दिया गया। इंडिया की इकोनॉमी जो बताया गया कि भाई पेंडेमिक ब्लू के बाद ठीक ठाक इंप्रूवमेंट कर रही है। लास्ट ईयर 7.2% की ग्रोथ रेट हमने हासिल करी। हालांकि ये भी बताया गया हमने इसको अंडर एस्टिमेट किया है। आ, आने वाले टाइम में बताया गया कि अगले कुछ डिकेड तक ही बताया गया कि साढ़े छः से सात परसेंट तक की ग्रोथ रेट जो है हम हासिल करेंगे। और चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र जो हमारे हैं वी अनंत नागेश्वरन, इन्होंने कहा कि भारत की जो इकोनॉमी है वो इंडस्ट्री एक तरीके से कहीं ना कहीं एक अच्छी सिचुएशन के अंदर है और ये असर्ट किया कि अगले पंद्रह साल में हम लोग जैसे चाइना ने 1979 से 2008 में आ, बिना ओवर हीट के प्रॉब्लम बिना ओवर हीट प्रॉब्लम के एक तरीके से रन किया है, उसी तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। ओवर हीटिंग क्या होती है कि डेवलपमेंट की अपर लिमिट हमने हासिल कर ली। इसके अलावा हमने थ्री फोर ईयर में एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ जो रिसेंट में हासिल करी है, एक ऑप्टिमिज्म है, स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है, मैक्रो फंडामेंटल जो है हमारे स्ट्रॉन्ग है, इन्फ्लेशन के मामले में ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे हैं, ट्रेड डेफिसिट जो है वो रिसेंट मंथ में कम हुआ है, बैलेंस शीट एक तरीके से रिफॉर्म कर रही है, जीएसटी इंप्रूवमेंट हुआ है, डिजिटाइजेशन हो रहा है और ये सारी चीज़ें जो है फॉर्मलाइजेशन को स्पर कर, डिजिटलाइजेशन जो है फॉर्मलाइजेशन बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट करता है और इन्हीं सब की वजह से हमारी इकोनॉमी का एक ब्राइट प्रोस्पेक्ट नज़र आता है एज़ पर सीईए यानी चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र। और ये भी बताया गया कि प्राइवेट सेक्टर जो है उसको वरी करने की ज़रूरत नहीं है, इन्वेस्टमेंट रीस्टार्ट है। और उनके कमेंट की अगर बात करें तो कि हमारी इकोनॉमी ऑटो पायलट मोड पर है, हम लोग जो है इम्पोर्टेंट जो पेंडिंग रिफॉर्म्स है जैसे जीएसटी को लेकर काफ़ी इश्यूज़ है उसको रिजॉल्व करना, आ, इसके अलावा कुछ लॉज है जो उसके अंदर रिफॉर्म किया जाएगा 2024 के लोकसभा इलेक्शन से पहले। तो सवाल ये भी है कि क्या सरकार जो है पॉलिटिकली बेनिफिट उठाने के लिए रिफॉर्म्स करेगी या एक्चुअल में ही सरकार रिफॉर्म करना चाहती है। कुछ सेक्टर है जैसे स्टील और सीमेंट है, ये हायर कैपेसिटी शो करते हैं और इंडस्ट्री अगर मैं बात करें तो इसमें कुछ ऐसे सेक्टर जो अभी भी रिवाइवल की ज़रूरत है। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कोविड नाइन्टीन से तो ठीक हम रिकवर कर चुके हैं। 2020-21 में 5.8% का कॉन्ट्रैक्शन हुआ था इकोनॉमी में। कॉन्ट्रैक्शन क्या है, कमी हो गई थी भाई, घाटा हुआ था हमें, कॉन्ट्रैक्शन मतलब सीधा सीधा नुकसान, राइट। इसके अलावा प्री पेंडेमिक ट्रेजेक्ट्री की जब हम बात करते हैं तो ऐसा नहीं कि इकोनॉमी 2020-21 में ही कोविड की वजह से डिस्टर्ब हुई, उससे पहले भी हम देख रहा कि सेवन सक्सेसिव क्वार्टर में बहुत अच्छी ग्रोथ रेट नहीं हुई। 2019-20 में 3.9 फीसद की ग्रोथ हुई, 3.9% की, और साढ़े छः परसेंट की ग्रोथ रेट हासिल करने के लिए ये भी ज़रूरी है कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट रिकवर्स पर हमें काम करना पड़ेगा, मिलियन ऑफ यूथ के लिए जॉब क्रिएट करनी पड़ेगी, डिमांड ग्रोथ को एक तरीके से प्रमोट करना पड़ेगा और गवर्नमेंट की अगर हम बात करते हैं तो इस साइकिल को जो वर्चुअस साइकिल्स है इसमें सरकार को बहुत एफर्ट्स करने पड़ेंगे। इंडिया चाहता है कि वर्ल्ड जैसे China plus one supply chain quest के बारे में बात होती है, या चाइना की तरह हम जो मोमेंटम हासिल किया था उस तरह की ग्रोथ चाहते हैं, तो हमें कई सारे इंपॉर्टेंट टैरिफ्स हो, एंजल टैक्स हो, आ, इनमें कहीं ना कहीं जो इश्यूज़ है उनको रिजॉल्व करना पड़ेगा, फिक्स करना पड़ेगा और इन्वेस्टर के अंदर एक कॉन्फिडेंस देना पड़ेगा कि भाई निवेश कर रहे हैं, आपको दिक्कत नहीं होगी, आपको पैसा मिलेगा, अननेसेसरी टिंकरिंग नहीं करनी चाहिए। और एक कंडीशिव कंडीशंस के बारे में बात करें, एक स्मूथ कंडीशन हो, स्विफ्ट कंडीशन हो, हर्डल फ्री पासेज होना चाहिए वैल्यूज़ का। और मेन बात है लोगों के लिए रोज़गार जनरेट करिए, काम चाहिए लोगों को, और अपॉर्चुनिटी कैसे क्रिएट होगी, इन्वेस्टमेंट होगा, इंडस्ट्री आएगी, पैसा आएगा, तभी तो रोज़गार जनरेट होंगे, अदरवाइज काफ़ी जो है दिक्कतें पैदा होती है। इसके बाद जो नेक्स्ट आर्टिकल है वह governors can not indefinitely hold backs bill. ये टाइटल बेसिकली रिसेंट में काफ़ी डिबेट रहा है, जैसे तमिलनाडु सरकार और वहाँ के गवर्नर के बीच में काफ़ी टसल रहा है, तो क्या गवर्नर को ये पावर कि वो इनडेफिनेटली बिल्स को होल्ड कर सकते हैं। बहुत लंबा चौड़ा इन्होंने आर्टिकल लिखा, और जब भी एडवोकेट या लॉयर्स आर्टिकल लिखते थोड़ा सा TECHNICAL अगर हम वर्ड्स की बात करते हैं तो वो यूज़ होते हैं, लेकिन बेसिक चीज़ें पढ़ते हैं। रिसेंटली अलग अलग स्टेट के चीफ मिनिस्टर और गवर्नर के बीच में बिल को पास करने को लेकर, बिल को पास करने का मतलब क्या होता है, बिल असेंबली ने पास किया, प्रॉपर साइन करने के बारे में है ना, वो एक्ट भी बदल जाएगा। ये चीज़ें करने में प्रॉपरली गवर्नर्स ने काम नहीं किया है, एक लंबा टाइम पीरियड लिया है और एक ट्रिकी सिचुएशन क्रिएट कर दी है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के सामने। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर ये एक बड़ी चूक मान लीजिए एक तरीके से ये जिसका मिसयूज भी कई बार होता है कि गवर्नर या प्रेसिडेंट को इनडेफिनेट टाइम है कि उसको मेंशन नहीं किया गया कि भाई आपको कितना समय चाहिए इस बिल को अप्रूव करने के लिए। गवर्नर के रोल के बारे में बात होती है। गवर्नर की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में सरकार का काम है, लेजिस्लेशन का काम है बिल बनाना, एक तरीके से लॉज बनाना, और अगर इलेक्टेड गवर्नमेंट लेजिस्लेट ही नहीं करेगी, कानून ही नहीं बनाएगी, तो फिर पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी ब्रेक डाउन हो जाएगी, राइट। तो यहाँ पर गवर्नर के रोल के बारे में बताया गया कि लेजिस्लेचर ऑफ स्टेट जो है उसके अंदर गवर्नर होते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली होती है अगर एक हाउस है, अगर अदरवाइज दो है तो लेजिस्लेटिव काउंसिल भी इसके अंदर होती है। इसके अलावा गवर्नर के पास बहुत कम ऑटोनॉमी होती है फंक्शनिंग को लेकर। जनरली उसको जो एडवाइस दी जाती है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के द्वारा, चीफ मिनिस्टर लेड जो गवर्नमेंट होती है उसी के थ्रू जो है काम करना पड़ता है। कुछ केसेज में जो है कॉन्स्टिट्यूशन जो है प्रेसिडेंट और गवर्नर को आ, कि भाई आप काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के अलावा भी काम कर सकते हैं, लेकिन वो कुछ रेयर कंडीशंस होती है, जैसे मेजोरिटी ना होना हो हाउस में।
इसके अलावा सर्टेन इंस्टेंसेस की अगर हम बात करते हैं, जैसे गवर्नर को क्या डिस्क्रिशन है कि नहीं है, आर्टिकल 1632 इसके बारे में डिस्कस करता है। इसके अलावा Shamsher Singh versus state of Punjab 1974 में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि प्रेसिडेंट और गवर्नर जो है वो अपनी डिस्क्रिशन इंडिपेंडेंट को केवल तभी यूज़ करे जब उसको कॉन्स्टिट्यूशन परमिट करता है। आर्टिकल 200 ये बोलता है कि भाई गवर्नर जब कोई गवर्नर के सामने कोई बिल प्रेजेंट किया जाता है, या तो वो अपने असेंट दे या उसको विदहोल्ड करे या फिर रिटर्न करे। ये जो विदहोल्ड वाला है, आ, सरकार अगर गवर्नर ने परमिशन दे दी तो कानून बन जाएगा, अगर रिटर्न कर दिया दोबारा भेजा असेंबली में तो पास ही करना पड़ेगा। विदहोल्ड कर दी उसने तब दिक्कत आती है कि वो ना परमिशन दे रहे हैं, ना आगे बढ़ा रहे हैं, ना उसको वापस कर रहे हैं। तो ये आ, सबसे चैलेंजिंग है। और इसी को लेकर अभी तेलंगाना सरकार जब आ, सुप्रीम कोर्ट में गई थी तो उन्होंने कहा था एज सून एज पॉसिबल इसको जो इश्यू को रिजोल्व करिए। लेकिन एज सून एज पॉसिबल ये जो वर्ड है इसकी भी प्रॉपर कोई डेफिनेशन नहीं है। मान लेते हैं जल्द से जल्द करिए, तो जल्द से जल्द क्या हो सकता है गवर्नर के लिए, ये प्रॉपरली कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन नहीं है। इसके अलावा गवर्नर जो है वो as possible as soon as possible जो वर्ड यूज़ किया गया अगेन यहाँ पर कि भाई बिल को रिटर्न करिए अगर मनी बिल नहीं है, मनी बिल में तो कोई खास उनको राइट है नहीं। आ, इसके अलावा सिक्स मंथ डिसाइड करने के लिए हाउस को होते हैं कि भाई उसको रिटर्न करें ना करें, ये सारी चीज़ें। इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो आर्टिकल 201 आता है जो प्रेसिडेंशियल असेंट के लिए बिल को जो है वो रिजर्व कर सकते हैं। लेकिन अब ये भी सवाल होता है कि अगर हर एक बिल रिजर्व कर दिया, जनरली हाई कोर्ट या एक तरीके से पावर को लेकर अगर कॉम्प्रोमाइज़ करने के बारे में कोई बिल है तो वो प्रेसिडेंट के पास जाता है। लेकिन प्रेसिडेंट के पास ज़रूरी नहीं कि कोई हाई कोर्ट के रिजर्वेशन को लेकर ही हो, दूसरे बिल भी जो है वो रिजर्व किए जा सकते हैं। इसके अलावा गवर्नर की ऑटोनॉमी के बारे में जो रिकग्नाइज करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो फ्यू जजमेंट्स के थ्रू देखा जा सकता है। जैसे पुरुषोत्तमन पुरुषोत्तमन Namboodiripad versus state of Kerala, इन्होंने डिसाइड किया था जब सुप्रीम कोर्ट ने बताया था कि गवर्नर की एसेंट जो है वो लैप्स के बारे में सवाल पूछा गया था कि अगर मान लेते हैं हाउस डिसॉल्व हो गया, हाउस भंग हो गया, तो क्या वो लैप्स करेगी। तो उसके बारे में ये बताया गया कि आर्टिकल 200 201 जो है ये होल्ड करता है कि ये लैप्स नहीं करती है। और हालांकि अभी भी कोई टाइम लिमिट नहीं है, जो सबसे बड़ा चैलेंज है आर्टिकल 200 और 201 में गवर्नर को परमिशन गवर्नर को परमिशन देनी है नहीं देनी, इसको लेकर कोई पर्टिकुलर टाइम नहीं है। हालांकि प्रेसिडेंट की अगर हम बात करते हैं तो जनरली छः महीने का टाइम होता है कि वो डिसाइड करें ना करें, आ, उसके बाद वापस लौटा सकते हैं। अगेन क्योंकि टाइम लिमिट नहीं है तो ये एक, एक तरीके से इसका चैलेंज। अगर आप इसको कंक्लूड करेंगे कि बहुत सारी ऐसी सुप्रीम कोर्ट की भी सजेशन आई है। आ, सुप्रीम कोर्ट बेसिकली क्या करता है, सुप्रीम कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन करता है, कोई नया कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल क्रिएट नहीं किया जाता उसमें। हालांकि कुछ एक तरीके से बात करें फंडामेंटल राइट में कुछ चीज़ें इंसर्ट हो जाएंगी।
वो उसके अंदर एक्सप्लेनेशन में ही है। लेकिन ओवरऑल अगर आप इसको कंक्लूड करेंगे कि गवर्नर और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में अगर अननेसेसरी टसल होगा, अगर बेसिक बिलों को परमिशन नहीं दी जाएगी तो फिर जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है या फिर जो डेमोक्रेसी का मेन फंक्शन होता है वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ होता है। तो इसमें जो एज सुन एज पॉसिबल जो है इसका ध्यान में रखा जाए, सीरियसली लिया जाए, और जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो डिफाइन नहीं है तो इसके बारे में प्रोविज़न किया जा सकता है। मान लेते हैं कि एंशिएंट टाइम में नहीं है तो अभी परमिशन जो है प्रोविज़न किया जा सकता है, छः महीने एक साल एटलीस्ट आपको आ, के एक तरीके से बिल अगर सरकार वापस नहीं लेती तो उसमें परमिशन देने का प्रोविज़न हो, या फिर उसको आप रिटर्न करिए या उसको रिजेक्ट करिए, कुछ ना कुछ तो उसमें आप एक्शन लीजिए ताकि एक तरीके से पर्टिकुलर कानून पर, पर्टिकुलर लॉ पर, पर्टिकुलर बिल पर जो है कुछ ना कुछ एक्शंस हो। तो फिलहाल the Hindu news और एडिटोरियल सेक्शन में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।